नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में एक और Portfolio को हम रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये Portfolio है बाय प्रोफेशन ये एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है एंड प्रेजेंट डेज में कनाडा में रहते हैं। तो नमस्कार sir, hope you are doing well. तो इन्होंने दोस्तों स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया है सितंबर 2021 से, जब मार्केट हाई लेवल पे था। एंड, uh, उसके बाद अभी तक इन्होंने टोटल 18.8 लाख रुपीस का इन्वेस्टमेंट किया है। अपने इन्वेस्टमेंट को नेक्स्ट 15 इयर्स के लिए कंटिन्यू करना चाहते टिल his retirement, and तब तक 1.5 Crore का कॉर्पस ये क्रिएट करना चाहते। तो चलिए देख लेते कि कैसा इनका Portfolio है, क्या इस इन्वेस्टमेंट के थ्रू इनका जो गोल है वो अचीव हो पाएगा या नहीं, एंड अगर होगा तो कितने टाइम के अंदर हो जाएगा। ओके, सो इन्वेस्टमेंट की अगर बात करें तो इन्होंने 18.8 लाख का इन्वेस्टमेंट किया है। करेंटली Portfolio में ज़्यादा कुछ चेंजेस हुआ नहीं है, छोटा सा एक लॉस उनको हो रहा है सेवन फोर्टी फोर रुपीज़ का। एंड अगर नंबर ऑफ स्टॉक्स की बात करें तो टोटल 27 स्टॉक्स इनके Portfolio में देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहला जो कंपनी इनके पास है तो ये है F L India, 61,000 का इन्वेस्टमेंट, 17% का करेंटली इनको हो रहा है लॉस। कंपनी का परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो कंपनी का वाई ओ वाई परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, ग्रोइंग कंपनी है, फ्यूचर में भी ग्रोथ आएगा जिस सेक्टर में, जिस बिजनेस में कंपनी काम करता है, तो you can continue for long term. Next इनके पास कंपनी एक्सिस बैंक 83,000 का इन्वेस्टमेंट है, 2.3% का प्रॉफिट इनको हो रहा है। तो अभी इस चैनल पे हम ज़्यादातर फोकस करते हैं जो टॉप 3 बैंक है, like H D F C bank, I C I C I bank and Kotak Mahindra bank. But Axis bank भी बहुत ही अच्छा बैंक है, तो चाहो तो इस कंपनी को भी आप होल्ड कर सकते हो, क्योंकि मर्सिलस इन्वेस्टमेंट फंड है, एक बहुत ही पॉपुलर फंड है इंडिया में। तो उनका जो फाउंडर है सौरभ मुखर्जी, उनका इंटरव्यू अगर देखोगे तो वो एक्सिस बैंक के ऊपर भी काफ़ी डिस्कस करते। एंड रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगा कि क्यों वो आईसीआईसीआई बैंक पे इन्वेस्टेड नहीं है एंड क्यों एक्सिस बैंक में इन्वेस्टेड है। एंड उसके पीछे सिंपल सा रीज़न है एंड वो है इंसेंटिव। ओके, एक्सिस बैंक के जो आप कह सकते हो एम्प्लॉयज़ है उनको काफ़ी ज़्यादा इंसेंटिवाइज किया जाता है, जिस वजह से ऑब्वियसली वो अपने काम को और भी अच्छी तरीके से करना चाहेंगे। तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है एक्सिस बैंक में। ओके, बाकी ऐसा नहीं कि आईसीआईसीआई बैंक खराब है, और भी बैंक्स अच्छे, एक्सिस बैंक में ये पॉजिटिव पॉइंट देखने को मिलता है। नेक्स्ट कंपनी इनके पास है बजाज फाइनेंस एंड इधर पे काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है वन लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड का एंड छः परसेंट का करेंटली इनको लॉस हो रहा है, बट काफ़ी अच्छे एंड स्ट्रॉन्ग कंपनी में अच्छा एलोकेशन आपने प्रोवाइड किया है। लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो बजाज फाइनेंस को। नेक्स्ट जो कंपनी इनके पास है तो ये है C D S L and इधर पे इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है उन्नीस हज़ार का, दो परसेंट का प्रॉफिट इनको हो रहा है। बहुत ही अच्छा कंपनी है, इस सी डी एस एल का आप होल्ड कर सकते हो क्योंकि सेक्टर में डुओपोली दो ही कंपनी है एंड वहाँ पे अगर देखोगे मार्केट लीडर सी डी एस एल है। नेक्स्ट इनके पास कंपनी है डिवीज लैब, 60,000 का इन्वेस्टमेंट, अभी कोई प्रॉफिट या ज़्यादा लॉस नहीं है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी कंपनी, स्ट्रॉन्ग कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। Then इनके पास है डिक्सन टेक एंड साठ हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, दस परसेंट का इनको हो रहा है करेंटली लॉस, बट ये भी कंपनी अच्छा है। अगर रिसेंट क्वार्टर यानी कि मार्च क्वार्टर का रिजल्ट देखा जाए डिक्सन का तो काफ़ी एग्रेसिव ग्रोथ हम लोग को देखने को मिला है रिजल्ट में, जो सेल्स है वहाँ पे।
सो डिक्सन को भी आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। नेक्स्ट कंपनी इनके पास है डीमार्ट, 94,000 का इन्वेस्टमेंट, 1.4% का लॉस है, बट कंपनी बहुत अच्छा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है, लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो। नेक्स्ट इनके पास कंपनी है आयशर मोटर एंड 64,000 का इन्वेस्टमेंट है, साढ़े ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट इनको हो रहा है। अभी आयशर मोटर ये जो कंपनी है एक बहुत बड़ा मल्टी बैगर स्टॉक है, ओके, बट अगर देखोगे तो काफ़ी हद तक जो मल्टी बैगर रिटर्न है कंपनी ने प्रोवाइड कर दी है। आपको हमेशा क्या देखना चाहिए कंपनी में, आपको देखना चाहिए ग्रोथ, कि ग्रोथ कैसा आ रहा है। एंड इस टाइम पे ग्रोथ की अगर बात करें आयशर मोटर में, वो काफ़ी हद तक स्लो हो चुका है, क्योंकि 10 साल का सेल्स ग्रोथ 6% एवरेज, 5 साल का जो एवरेज सेल्स ग्रोथ है वो है 8% एंड 3 साल का 2%। तो आप समझ सकते हो कि जो सेल्स है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो नहीं हो रहा है, single digit growth sales growth हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो आप चाहो तो उन कंपनीज में जा सकते हो जहाँ पे sales growth at least double digit में हो, ओके, 12 या फिर 10 से 15% या उससे ज़्यादा हो। तो ऐसा पॉइंट आप देख सकते हो। बाकी प्रॉफिट में काफ़ी फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा। वैसे भी ऑटो सेक्टर की कंपनी तो वॉलेटिलिटी तो काफ़ी होगा, क्योंकि आपको पता है कि ऑटो सेक्टर में एक बार डिमांड बढ़ता है, उसके बाद एक दो साल तक डिमांड गिर जाता है, तो उस टाइम में कंपनीज अच्छा नहीं करता है। तो अगर 5 साल का आप एवरेज प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो वो आपको देखने को मिलेगा 0, तो कोई भी ग्रोथ नहीं है प्रॉफिट में 5 साल में। एंड 3 साल में अगर देखोगे तो माइनस नाइन परसेंट है। तो इसी वजह से आपको इससे बेटर ग्रोथ वाले कंपनी साइज से मिल जाएंगे, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, कंपनी का जो ब्रांड है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बट अगेन बात हो रही है यहाँ पे ग्रोथ की। नेक्स्ट कंपनी इनके पास है H F C L and 52,000 का इन्वेस्टमेंट है, 12% का करेंटली इनको हो रहा है लॉस। अभी मैंने देखा कि इस कंपनी को लेके काफ़ी सारे लोग डिस्कस करते, यूट्यूब में वीडियो भी पोस्ट करते। मुझे नहीं पता कि आपने खुद स्टडी करके ली है कंपनी को या किसी के कहने पे ली है, बट अगर किसी के कहने पे ली है तो मेरे हिसाब से आप, आपको एग्जिट कर लेना चाहिए। 52,000 का इन्वेस्टमेंट, 12% का लॉस इनको हो रहा है, क्योंकि जो भी कंपनी में आप निवेश करते हो तो क्यों निवेश किया वो रीज़न आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उससे क्या होगा कि जब मान लो कि 12% का लॉस है, अगर 30% या 40% का लॉस हो जाता है तो आप वहाँ पे होल्ड नहीं कर पाओगे, आप सिंपली वहाँ पे लॉस बुक कर लोगे। बट अगर कंपनी का फंडामेंटल आपको पता होगा कि कंपनी सही है, कंपनी में कंसिस्टेंट ग्रोथ देखने को मिला है, ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, तो 30-40% का लॉस होने के बावजूद भी आप उसको होल्ड कर जाओगे। तो इसी वजह से सिंपली अगर किसी के कहने पे ये लिया है तो आप एग्जिट हो सकते हो। मुझे कंपनी काफ़ी रिस्की लगता है एंड लॉन्ग टर्म चार्ट भी अगर देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा रिस्की टाइप का आपको देखने को मिलेगा। सिंपली गूगल में जाके आप लॉन्ग टर्म चार्ट ओपन कीजिए H F C L share करके, तो आपको मिल जाएगा, तो आपको काफ़ी वोलेटिलिटी वहाँ पे मिलेगा। एंड अगर देखोगे तो 2019 में भी कंपनी का जो सेल्स है वो 4,700 करोड़ था, आज भी कंपनी का सेल्स 4,700 करोड़ है। तो लास्ट 3-4 साल से कंपनी के सेल्स में कोई इंप्रूवमेंट नहीं देखने को मिला है, तो वो भी एक पॉइंट है। एंड इस कंपनी में जो भी रिटेल इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट करे उसके पीछे दो ही रीज़न है, ओके, दो या तीन रीज़न कह सकते हो। एक तो कंपनी का बहुत ज़्यादा चर्चा होता है मीडिया में, टीवी में, न्यूज़ चैनल में।
दूसरा रीज़न ये है कि कोविड आने के बाद बहुत बड़ा रिटर्न कंपनी ने दिया है। एंड जो तीसरा रीज़न है कि स्टॉक का प्राइस काफ़ी कम है, सिक्सटी सिक्स रुपीज़। तो यही मेन तीन रीज़न है जिस वजह से रिटेल इन्वेस्टर निवेश करते, बाकी ज़्यादा किसी को कंपनी के बिजनेस के बारे में भी पता नहीं है। तो वो देखिए, आपको क्या पता है कि आपने खुद स्टडी करके ली है या नहीं, क्योंकि इससे बेटर वाले कंपनीज आपको मिल जाएंगे बाजार में। नेक्स्ट है I E X and sixty five thousand का इन्वेस्टमेंट है, पंद्रह परसेंट का लॉस इनको हो रहा है, बट कंपनी अच्छा है, मोनोपोली कंपनी है। एंड आगे आने वाले टाइम में जब पावर का जो ट्रांजैक्शन है वो एक्सचेंज के थ्रू और भी ज़्यादा होगा तो ऐसे कंपनी को और भी बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट है इन्फोसिस एंड इधर पे इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है एक लाख रुपए का एंड करेंटली इनको लॉस हो रहा है ग्यारह परसेंट का, बट कंपनी अच्छा स्ट्रॉन्ग है। आप तो खुद सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो तो आपको कंपनी के बारे में बेटर पता होगा, तो लॉन्ग टर्म के लिए you can easily continue. Next इनके पास है I R C T C fifty eight thousand का इन्वेस्टमेंट है, सत्रह परसेंट का लॉस इनको हो रहा है। अभी I R C T C अच्छा कंपनी है, बट बीच में जो कोविड नाइन्टीन आया था तो उस वजह से काफ़ी बड़ा इंपैक्ट बिजनेस में हुआ है, बट फिर से कैटरिंग का जो बिजनेस है वो स्टार्ट हो चुका है, तो रिकवरी फेज में तो थोड़ा टाइम लग सकता है रिकवरी के लिए, बट चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो। नेक्स्ट कंपनी इनके पास है जेट एयरवेज एंड इधर पे पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट इन्होंने की है, थर्टी सेवन परसेंट का फॉर्चुनेटली इनको प्रॉफिट भी हो रहा है, अठारह हज़ार का प्रॉफिट है। मैं होता जितना जल्दी हो सके तो वो मैं प्रॉफिट बुक करके निकल जाता, ओके, क्योंकि जेट एयरवेज सबसे पहले तो कंपनी का कोई बिजनेस इस टाइम पे है नहीं, ओके, कोई प्लेन आपको इनके देखने को नहीं मिलेगा आसमान में, तो इस वजह से मेरे हिसाब से जो भी प्रॉफिट मिल रहा है तो आप बुक करके निकल सकते हो। लॉस मेकिंग कंपनी है एंड बिजनेस अभी है नहीं एंड इनसीएलटी प्रोसीडिंग के अंदर जा चुका है, इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग के अंदर जा चुका है, तो जितना जल्दी हो सके एग्जिट आपको कर लेना चाहिए। Next company Jubilant food and seventy nine thousand का इन्वेस्टमेंट, पाँच परसेंट का प्रॉफिट। अच्छा कंपनी, एग्रेसिव ग्रोथ इस टाइम पे कर रहा है, स्टोर का एडिशन कंपनी करते जा रहा है डोमिनोज का, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो जुबिलेंट फूड को। नया सीईओ का अनाउंसमेंट हो चुका है, अभी देखते हैं उनका परफॉर्मेंस कैसा देखने को मिलता है। Then Latent View forty nine thousand का इन्वेस्टमेंट, छः परसेंट का इनको हो रहा है लॉस, बट अच्छा ग्रोइंग कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो। उसके बाद है Laurus Labs and eighty three thousand का इन्वेस्टमेंट है, सोलह परसेंट का प्रॉफिट है, कंपनी अच्छा है एंड काफ़ी सारे ग्रोथ पिलर्स कंपनी इस टाइम में सेटअप करा है, जहाँ पे जहाँ से आगे आने वाले टाइम में कंपनी को काफ़ी अच्छा रेवेन्यू आने वाला है। मैनेजमेंट काफ़ी एक्सपीरियंसड है, डॉक्टर छावा इससे पहले I think वो डॉक्टर रेड्डी में काम करते थे, तो कंपनी को आप होल्ड कर सकते हो, बहुत ही इंटरेस्टिंग कंपनी है। नेक्स्ट है लक्ष्मी केमिकल, फिफ्टी एट थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, बारह परसेंट का लॉस इनको हो रहा है, बट कंपनी अच्छा है, ग्रोइंग कंपनी, लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो। Then है नौकरी, फोर्टी फोर थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, आठ परसेंट का इनको हो रहा है लॉस, बट कंपनी बहुत अच्छा है, ग्रोइंग कंपनी है एंड गुड बिजनेस है। दिसंबर का रिजल्ट बहुत अच्छा था, मार्च का भी रिजल्ट काफ़ी शानदार कंपनी ने पोस्ट किया है, तो you can continue for long term, management भी अच्छा है। Then है निफ्टी बीस एंड फोर्टी नाइन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, तीन परसेंट का लॉस हो रहा है। अभी इधर पे क्या ही बताइए, इधर पे तो रिस्क काफ़ी कम है, तो you can easily continue, ज़्यादा कोई रिस्क इधर पे है नहीं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास company Olectra green tech and इधर पे 52,000 का इन्वेस्टमेंट है, करेंटली कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है। अभी इस टाइम पे इस कंपनी के रिलेटेड आपको यूट्यूब के ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस मिल जाएंगे कि ईवी का जो बूम आने वाला है उससे इस कंपनी को काफ़ी बेनिफिट मिलेगा एंड मे भी बहुत ज़्यादा चांस है कि इस कंपनी को ईवी से काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि कंपनी का जो 100% रेवेन्यू है वहाँ से 70% का जो रेवेन्यू है कंपनी का वो आता है इनको इलेक्ट्रिक बसेस से एंड काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिक बसेस का ऑर्डर भी कंपनी को इस टाइम पे मिल रहा है। तो क्योंकि ऑर्डर मिल रहा है, अर्निंग में ग्रोथ है, सेल्स में ग्रोथ है, प्रॉफिट में ग्रोथ है, तो इस वजह से जो स्टॉक है ये भी काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा चुका है एंड लास्ट एक डेढ़ साल के अंदर ही कंपनी ने मे बी पाँच चार पाँच गुना पैसा करके दिया है इन्वेस्टर का। तो मेरे हिसाब से highly risky highly rewarding company है। ओके, जितना रिस्क लोगे उतना ज़्यादा रिटर्न मिलने का पॉसिबिलिटी है, बट अगेन रिस्क भी ज़्यादा है। एंड वैल्यूएशन मेरे हिसाब से इस टाइम में थोड़ा हाई है, थोड़ा नहीं काफ़ी बहुत हाई है, 134 के पी पे जो स्टॉक है वो ट्रेड हो रहा है, बट क्योंकि एग्रेसिव ग्रोथ इस टाइम पे आ रहा है तो शायद से आगे जाके जो पीई रेशियो है, वैल्यूएशन है वो कम भी हो सकता है। तो अगेन इधर पे आपका कन्विक्शन, आपका स्टडी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड एज ए डिस्क्लेमर मैंने इस कंपनी में अभी तक कोई इन्वेस्टमेंट की नहीं है, बट लास्ट पाँच साल से अगर देखा जाए तो कंपनी का जो सेल्स है वो काफ़ी एग्रेसिवली ग्रो हो रहा है, ऑलमोस्ट छः गुना हो चुका है सेल्स। एंड प्रॉफिटेबिलिटी की अगर बात करें तो प्रॉफिट में काफ़ी फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिलेगा लॉन्ग रन में अगर देखोगे, बट रिसेंट टाइम में प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा आ रहा है। तो again highly risky highly rewarding company है। नेक्स्ट कंपनी इनके पास है प्रिंस पाई, 41,000 का इन्वेस्टमेंट, साढ़े आठ परसेंट का इनको हो रहा है लॉस, बट बहुत ही अच्छा कंपनी है, अच्छा ग्रो कंपनी कर रहा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो। Then Reliance one lakh eleven thousand का इन्वेस्टमेंट है, एट परसेंट का प्रॉफिट इनको हो रहा है, बहुत ही अच्छा एंड स्ट्रॉन्ग कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। देन है टाटा एलेक्सी, 75,000 का इन्वेस्टमेंट है, अच्छे लेवल पे अपनी इन्वेस्टमेंट की है, 47% का प्रॉफिट इनको हो रहा है, तो ग्रोथ काफ़ी आ रही है। करंट टाइम में तो वैल्यूएशन हाई है, बट क्योंकि अच्छे लेवल पे अपनी इन्वेस्टमेंट कर दी है तो लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो। देन है टाटा मोटर्स, 60,000 का इन्वेस्टमेंट है, 0.5% का इनको हो रहा है लॉस। कंपनी तो अच्छा है, बट अगेन टाटा मोटर्स में मुझे अच्छा क्या नहीं लगता है, वो है इनका जे एल आर का बिजनेस जो कि अभी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। ओके, तो जब तक जे एल आर का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं होगा तो टाटा मोटर्स का स्टॉक भी इधर से भागेगा नहीं। इनका ईवी का जो बिजनेस है वो कितना भी अच्छा क्यों ना करे, जब तक जे एल आर अच्छा नहीं करेगा तो तब तक आप कह सकते हो ओवरऑल बिजनेस में ज़्यादा ग्रोथ नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि टाटा मोटर्स का जो 100% का रेवेन्यू है उसमें से 60% का तो रेवेन्यू जे एल आर के सेगमेंट से ही आता है, तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। एंड चाइना में अगर देखोगे कोविड की वजह से काफ़ी प्रॉब्लम हुआ है, तो जे एल आर का जो सेल है तो वहाँ पे भी इम्पैक्ट आया है, तो शॉर्ट टर्म में इम्पैक्ट रह सकता है, लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी टाटा पावर, 60,000 का इन्वेस्टमेंट, 8% का इनको हो रहा है प्रॉफिट, तो अच्छा बिजनेस है, ग्रोइंग बिजनेस है, रिन्यूएबल का बिजनेस बहुत अच्छा कर रहा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड कर सकते हो। बट एक पॉइंट के ऊपर आपको ध्यान जरूर रखना चाहिए कि आगे आने वाले टाइम में अगर स्प्लिट हो जाए, यानी कि जो इनका रिन्यूएबल का बिजनेस है वो अलग होकर स्टॉक मार्केट में लिस्ट हो, तो ये इन्वेस्टमेंट आप वहाँ पे शिफ्ट कर लेना। सेम टाटा मोटर्स में भी है, टाटा मोटर्स का अगर पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस अलग होकर स्टॉक मार्केट में लिस्ट हो फ्यूचर में, तो आप अपना इन्वेस्टमेंट को वहाँ पे शिफ्ट कर सकते हो। ओके, एंड देन लास्ट जो कंपनी इनके पास है तो ये है टाइटन एंड 98,000 का इन्वेस्टमेंट है, 10% का इनको हो रहा है लॉस, बट बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है, बहुत अच्छा मैनेजमेंट है एंड काफ़ी अच्छा ग्रोथ आगे भी देखने को मिलेगा। तो लॉन्ग टर्म के लिए आप टाइटन को होल्ड कर सकते हो। एंड लास्ट में एक और कंपनी है येस बैंक एंड 50,000 का इन्वेस्टमेंट है, 5% का प्रॉफिट है। मैं होता 5% का प्रॉफिट लेके एग्जिट हो जाता, क्योंकि इससे अच्छे बैंक, क्वालिटी बैंक्स आपको मिल जाएंगे। क्योंकि जब भी आप कोई बैंक में निवेश करते हो तो वहाँ पर आपको क्या देखना होता है, एनपीए यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट कितना है एंड कितना खराब लोन बेसिकली कंपनी ने दिया है। एंड वो नंबर अगर देखोगे तो किसी भी बैंक से येस बैंक पे आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। एंड uh, आपको ऐसे कंपनी में निवेश करना चाहिए जिसका एनपीए काफ़ी कम हो एंड ग्रोथ बिजनेस में काफ़ी अच्छा हो एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसकी मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा हो। ओके, तो मेरे हिसाब से येस बैंक का पैसा आप दूसरे बैंक्स में या दूसरे कंपनीज में डाल सकते हो। सो, दोस्तों ये था इनका पूरा Portfolio एंड आपके हिसाब से ये Portfolio कैसा था एंड इस Portfolio में क्या कुछ चेंजेस किया जा सकता है, कौन से स्टॉक को निकाल के किसको ऐड किया जा सकता है and total number of stocks कितना रहना चाहिए इस Portfolio में, आप चाहो तो कमेंट करके बता सकते हो, इनको थोड़ा हेल्प कर सकते हो। तो अभी मैं खुद कुछ बताने से पहले देख लेते कि इनका जो टारगेट है क्या वो 18% रिटर्न के साथ अचीव होगा या नहीं। अगर 18% रिटर्न के साथ वो अचीव हो जाता है, ओके, 18% एवरेज रिटर्न पर एनम, तो वो अगर हो जाता है दैट मीन्स कि इनको अपने Portfolio के ऊपर ज़्यादा रिस्क नहीं लेना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों टोटल जो इन्वेस्टमेंट का अमाउंट है इनका वो है 18.8 लाख रुपीस का। एंड करेंटली uh, जो यहाँ पे टेन्योर है वो हमने लिया है 15 इयर्स का, क्योंकि 15 साल के लिए होल्ड करेंगे till his retirement. And 18% का एवरेज रिटर्न अगर इनको मिल जाता है तो आफ्टर 18 इयर्स जो इनका टोटल कॉर्पस क्रिएट होकर आ रहा है 18% एवरेज रिटर्न के साथ, तो वो है 2.2 Crore का। इनका जो टारगेट है वो 1.5 Crore का है, तो टारगेट से भी ज़्यादा अमाउंट ये क्रिएट कर सकते हैं with 18% average return and इसके लिए इनको ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो मेरे हिसाब से आप जो लीडर वाले कंपनीज है, स्ट्रॉन्ग वाली कंपनीज है, वहाँ पे ही निवेश करके ये वेल्थ क्रिएट कर सकते हो इन नेक्स्ट 15 ईयर्स। ओके, तो सबसे पहला काम आपको क्या करना चाहिए, जो नंबर ऑफ स्टॉक है 27 उसको कट डाउन कीजिए। उसको कट डाउन करके एटलीस्ट आप 20 के आसपास लाने की कोशिश कर सकते हो, तो इससे आपका Portfolio फोकस बन जाएगा एंड 18% का जो एवरेज रिटर्न है वो कमाने में थोड़ा सा और आसानी आपको होगा। ओके, कौन से कंपनी को निकालना चाहिए जहाँ पे आपको रिस्क ज़्यादा लगता है या जहाँ पे आपने इन्वेस्टमेंट किया है, किसी का सुन के खुद से स्टडी करके नहीं इन्वेस्टमेंट किए, तो वहाँ से आप एग्जिट हो सकते हो। एंड अगर कुछ अच्छे कंपनीज के बारे में बात करें तो ऑलरेडी काफ़ी अच्छे कंपनीज आपके पास है, लाइक आपके पास डीमार्ट है, आपके पास टाइटन है, आपके पास डिवीज़ लैब है, बजाज फाइनेंस है, उसके बाद एक्सिस बैंक है, इन्फोसिस है। बट कुछ और भी अच्छे कंपनीज है, क्वालिटी कंपनीज है, लाइक अगर आप देखोगे तो एस्ट्रल एक बहुत अच्छा कंपनी है, तो उसके बारे में आप सोच सकते हो। एस्ट्रल के अलावा पॉलीकैब एक बहुत अच्छा mid cap company, leading company है एंड uh, दोनों ही लीडिंग कंपनीज है, ओके, पाइपिंग में एंड एक जो है वो केबल्स एंड वायर्स में। देन पेंट का जो लीडर कंपनी यानी कि एशियन पेंट, उसको भी आप पिक करने के बारे में सोच सकते हो। तो इधर पे कहना कि रिस्क काफ़ी कम है एंड काफ़ी कम रिस्क के साथ अच्छा रिटर्न इधर पे बनाया जा सकता है।
बाकी ऑलरेडी आपके Portfolio में अच्छे कंपनीज एग्जिस्ट करते हैं, तो थोड़ा सा नंबर ऑफ स्टॉक्स को अप कट डाउन करने की कोशिश कीजिए एंड फोकस्ड बनाने की कोशिश कीजिए, ओके। क्योंकि अगर ज़्यादा रिटर्न कमाना है तो ज़्यादा स्टॉक्स होना चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप एक फोकस्ड Portfolio बना के भी बहुत अच्छा रिटर्न कमा सकते हो। तो आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे वो मैं आपके साथ लाइफ टाइम के लिए शेयर करता जाऊँगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.